Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। बहुत ही प्यारी सी अपडेट रहेगी यानी कि आरएमएल की तरफ से आपको यहाँ पर बहुत ही शानदार अपडेट है वो लेकर आ चुका हूँ, जिस चीज़ का आप वेट कर रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बता दूँ, आरएमएल की ये वीडियो देखते ही आपके जो माइंड में दो क्वेश्चन उठते हैं, जैसे कि आरएमएल का जो नर्सिंग ऑफिसर का जो एग्जाम है वो आपका कब होगा, तो उस चीज़ के बारे में भी आपको मैं बताऊंगा। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आरएमएल की तरफ से यहाँ पर एक और जो नई भर्ती है वो आपके रिलीज हो चुकी है, ठीक है। हाँ जी, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, आरएमएल की तरफ से यहाँ पर नई भर्ती रिलीज की गई है। देख लीजिएगा, 25 जुलाई को यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है वो आपका रिलीज किया गया है। 25 जुलाई को नोटिफिकेशन दिया गया है। एडवर्टाइजमेंट नंबर, रेफरेंस नंबर आपको यहाँ पर दिए गए हैं। एडवर्टाइजमेंट नोटिस यहाँ पर रिलीज कर दिया गया है, जिसके अंदर आपकी जो वैकेंसी है वो आपकी कौन कौन सी रहेंगी। तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि आपकी जो वैकेंसी है वो रहेंगी, आपके स्टाफ नर्स की पोस्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। स्टाफ नर्स की पोस्ट के बाद में आपको यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट देखने को मिलेगी। मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट के बाद में आपको यहाँ पर फीडिंग डेमोन्स्ट्रेटर की जो पोस्ट है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट आपको इस वैकेंसीज के अंदर ये रहेगा कि आपकी यहाँ पर मेरिट बेस रहेगी, यानी कि आरएमएल की इस वैकेंसीज के अंदर आपका जो एग्जाम है वो आपका एग्जाम नहीं करवाया जाएगा, यानी कि बिना कोई एग्जाम के आपके यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आपकी होने वाली है और सबसे प्यारी अपडेट आपकी होने वाली है। तो आप सभी के लिए ये बहुत ही शानदार मौका रहेगा आप आरएमएल के अंदर अपनी स्टाफ नर्स की पोस्ट के ऊपर ज्वाइनिंग करने का, क्योंकि बिना कोई एग्जाम के आपके यहाँ पर भर्ती आपकी होने वाली है। छोटा सा आपका इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बाद में आपका यहाँ पर क्या होने वाला है, डायरेक्टली आपका यहाँ पर जो सिलेक्शन है वो आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले बात करेंगे कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं, इनके बारे में हम यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं। तो जो कैंडिडेट हैं देख लीजिएगा, the candidate require the biodata checklist from the fill at the time of the interview, यानी कि आपको क्या करना है, इसमें जो एप्लीकेशन फॉर्म की जो प्रोसेस रहेगी वो चीज़ आपको बता देता हूँ, क्योंकि काफ़ी सारे जो कैंडिडेट हैं वो फिर डाउट में चले जाते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म की जो प्रोसेस है वो क्या रहने वाली है। तो मैं आपको बता दूं, एप्लीकेशन फॉर्म की जो प्रोसेस है, जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा यानी कि 9 अगस्त को आपका क्या रहने वाला है, इसका इंटरव्यू रहने वाला है, ठीक है। तो 9 अगस्त को आपको क्या करना होगा, अपना जो बायोडाटा है वो बायोडाटा आपको साथ लेके जाना होगा, यानी कि आपको कहीं भी जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको नहीं डालना है, आपको अपने बायोडाटा साथ लेके जाने हैं जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा। और बायोडाटा के अंदर मैं आपको बता दूं कौन-कौन सी चीज़ें आपको यहाँ पर साथ लेके जानी है। तो बायोडाटा के अंदर आपको यहाँ पर जो साथ लेके जाना है वो आपको सबसे पहले आपको बता दूं, अपना रिज्यूम बिल्कुल आप तैयार करवा लेना, क्योंकि अपने रिज्यूम के अंदर सारी चीज़ें आ जाती हैं अच्छे से कंप्लीटली, अपना बायोडाटा भी आ जाता है, अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी आ जाती है, एक्सपीरियंस भी आ जाता है, सारी चीज़ें उसके अंदर रिज्यूम के अंदर इंक्लूड हो जाती है। तो सबसे पहली चीज़ आपको क्या करना होगा, अपना जो रिज्यूम है वो अपना रिज्यूम बनवाना होगा। और रिज्यूम के अंदर मैं आपको बता दूं, इस चीज़ के लिए आपको स्पेशल नोटिस कर रहा हूं कि ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको बिल्कुल करेक्ट लिख देने हैं, यानी कि इन दोनों चीज़ों में आपको कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है, ये दोनों चीज़ आपको बिल्कुल करेक्ट लिखनी है। जैसे ही आप अपना रिज्यूम बनवा लोगे तो रिज्यूम बनवाने के बाद में आपको टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपने नर्सिंग के अंदर जो भी आपने डिग्री या डिप्लोमा किया है, चाहे जीएनएम हो चाहे बीएससी हो, उनके आपको सभी मार्कशीट, ठीक है, जितने भी मार्कशीट है आपके पास, सभी मार्कशीट रहेंगी, प्रोविजनल रहेगा, प्रोविजनल के बाद आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट रहेगा, ठीक है। इन सभी की एक आपको क्या करना है, फोटोकॉपी सेट आपको साथ लेके जाना है, ठीक है। उन जो फोटोकॉपी सेट लेके जाओगे उनको सबको आपको सेल्फ अटेस्टेड करना है और साथ में आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी लेके जाने हैं अपने इंटरव्यू के टाइम पे, क्योंकि जो फोटोकॉपी वाला सेट है वो तो वहाँ पर आरएमएल के अंदर रख लिया जाएगा और बाकी आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट्स है उनके माध्यम से ही यहाँ पर होने वाला है। यहाँ पर देख लीजिएगा एप्लीकेशन फॉर्म का जो फॉर्मेट है वो भी आपको अवेलेबल कराया गया है कि आपको जो बायोडाटा है वो किस प्रकार से फिल करना है। तो इस चेकलिस्ट के अंदर अपना बायोडाटा फिल करना है, यानी कि आप रिज्यूम ना बनवाओ, ठीक है। अगर आप रिज्यूम नहीं बनवा सकते तो ये आपको बायोडाटा जो उनके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म है ये आपको प्रोवाइड किया गया है। ज़्यादा बेटर रहेगा रिज्यूम से बढ़िया आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को ही आपको फिलअप करें। तो और इस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लगा दें जो मैंने आपको बताए हैं वन बाई वन, ठीक है। इसके अंदर आपको देख लीजिएगा एडवर्टाइजमेंट नंबर दिए गए हैं, फर्स्ट नेम आपका, मिडिल नेम, सारी चीज़ आपको यहाँ पर दी गई है, father name, mother name, date of birth, ठीक है, मेलिंग एड्रेस, मोबाइल नंबर, इन चीज़ों का आप जरूर ध्यान रखना। ये दो चीज़ आप जरूर ध्यान रखना। ये जो आपका सात नंबर और नौ नंबर और दस नंबर वाला पॉइंट है इसको आप बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर, मेल और मेलिंग एड्रेस, ये तीनों चीज़ आपको बिल्कुल करेक्ट लिखनी है। आधार कार्ड नंबर लिख देना है, आपका परमानेंट एड्रेस है वो आपको लिखना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और नर्सिंग की आपकी सभी मार्कशीट इसके अंदर ऐड करनी है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है इस फील्ड से रिलेटेड तो आप अपना एक्सपीरियंस ज़रूर लगा दीजिएगा, क्योंकि आपको हो सकता है एक्सपीरियंस के ऊपर आपको यहाँ पर प्रायोरिटी ली जाए। तो अगर जिनके पास एक्सपीरियंस है वो लगा सकते हैं, बाकी जिनके नहीं है वो आप वैसे भी अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट में आपको सिग्नेचर कर देने हैं, ठीक है। आप बात करेंगे कि एलिजिबल कैंडिडेट कौन कौन से रहेंगे इस पोस्ट के लिए, ठीक है। इस पोस्ट के अंदर कौन कौन कैंडिडेट यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहली पोस्ट आपकी देख लीजिएगा, मेडिकल ऑफिसर की जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर दी गई है। मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट की सैलरी आपकी पूरी एक लाख रुपए रहेगी, यानी कि आपको कंप्लीटली एक लाख रुपए पे किया जाएगा मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट के लिए। एमबीबीएस डिग्री आपके पास होना ज़रूरी है। एमबीबीएस डिग्री चाहे वो किसी भी स्टेट से हो, किसी भी कोई स्पेशल यहाँ पर स्टेट मेंशन नहीं किया गया है, यानी कि ऑल ओवर इंडिया की जो कैंडिडेट हैं वो इस पोस्ट को क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिएगा मैक्सिमम एज लिमिट आपकी पैंतालीस ईयर रहेगी, यानी कि मेडिकल ऑफिसर की पैंतालीस ईयर मैक्सिमम एज लिमिट है, एक लाख आपकी सैलरी है, बहुत ही अच्छी खासी सैलरी है। उसके बाद में आपको नेक्स्ट बात करूँ तो फीडिंग डेमोस्ट्रेटर की आपको पोस्ट दी गई है। फीडिंग डेमोस्ट्रेटर की पोस्ट के लिए आपको सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये जो है सैलरी है वो आपको यहाँ पर पे की जाएगी और मैक्सिमम एज लिमिट आपकी यहाँ पर पैंतालीस ईयर रहने वाली है। इसके अंदर देख लीजिएगा graduation in the home science या फिर न्यूट्रिशन, यानी कि आपका होम साइंस या फिर न्यूट्रिशन के अंदर अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप क्या कर सकते हैं, इस पोस्ट को यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में हम नेक्स्ट यहाँ पर देख लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट जो कि स्टाफ नर्स की पोस्ट आपको यहाँ पर दी गई है। स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए देख लीजिएगा जीएनएम कैंडिडेट इस पोस्ट को अप्लाई करेंगे, बीएससी नर्सिंग अप्लाई करेंगे। अगर इंटरेस्टिंग है तो पोस्ट बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, एमएससी नर्सिंग कैंडिडेट भी क्या करेंगे, इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। बीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपकी क्या रहेगी यहाँ पर जो सैलरी है वो आपको देखने को मिल जाएगी। मैक्सिमम एज लिमिट आपकी पैंतालीस ईयर यहाँ पर रहने वाली है, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जिस चीज़ का आप वेट कर रहे थे कि आपका इंटरव्यू है वो आपका कहाँ होगा, कौन सी जगह आपका इंटरव्यू होगा, क्या टाइम रहने वाला है और आपकी क्या डेट रहने वाली है। तो ये चीज़ देख लीजिएगा, आपका जो मेडिकल ऑफिसर का इंटरव्यू है, फीडिंग डेमोन्स्ट्रेटर का इंटरव्यू है, स्टाफ नर्स का इंटरव्यू है, तीनों का इंटरव्यू एक ही दिन होने वाला है और वो दिन आपका होगा 9 अगस्त, ठीक है। 9 अगस्त को आपका क्या रहेगा, यहाँ पर इंटरव्यू रहेगा। इंटरव्यू आपको कहाँ देने जाना है, administrative block ground floor conference hall doctor Ram Manohar Lohia institute of medical science के अंदर आपको जाना होगा। आरएमएल के जो कॉन्फ्रेंस हॉल है ग्राउंड फ्लोर के अंदर, वहाँ आपका जो इंटरव्यू है वो आपका लिया जाएगा। तो आपको इंटरव्यू के लिए वहाँ पर जाना होगा और अपना इंटरव्यू देना होगा। इंटरव्यू के बाद में आपको शॉर्ट लिस्टेड या तो मेल के द्वारा आपको मैसेज किया जाएगा, ठीक है, कि आप सेलेक्टेड हैं, या फिर आपको मोबाइल के द्वारा कॉल किया जाएगा कि आप सेलेक्टेड हैं या नहीं है। तो वो चीज़ आगे की स्टेप है जो कि आगे की कोई प्रोसेस होगी, तो आप मैं को मैं बिल्कुल सबसे पहले कोशिश करूंगा कि आपको सबसे पहले अपडेट देने की पूरी पूरी कोशिश करूं। बाकी आपको रेगुलरली इस चैनल के माध्यम से रेगुलरली आपको यहाँ पर जो अपडेट हैं वो मिलती रहेंगी और एक एक वैकेंसीज की ऑल ओवर इंडिया की जितनी भी नर्सिंग फील्ड से रिलेटेड अगर कोई अपडेट है तो आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर से मिलेगी। सभी के रिजल्ट पूरे एडमिट कार्ड आपको टाइम से अपडेट देता रहूँगा। एक सबसे इंपॉर्टेंट की आरएमएल की जो एप्लीकेशन भरवाए गए थे उसका जो एग्जाम है वो आपका कब होने वाला है, तो मैं आपको बता दूँ नॉर्सेट आपका पकड़ सकता है, आपका कहना जो आरएमएल का जो एग्जाम है वो आपका नॉर्सेट पकड़ सकता है। ये पूरी पूरी संभावनाएं यहाँ पर चल रही हैं, ठीक है। बाकी अगर कोई न्यू इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है, अगर कोई न्यू अपडेट निकल कर आती है तो आपको मैं इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले कोशिश करूंगा कि आपको यहाँ पर अपडेट प्रोवाइड करवा दूं, ठीक है। तो ये आपके लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, आपके लिए एक छोटी सी भर्ती थी। आपको और ये वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें, साथ में वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, जिससे कि सभी फ्रेंड्स को पता लग सके कि आरएमएल की तरफ से एक और यहाँ पर जो भर्ती है वो आपके रिलीज कर दी गई है। बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट और कोई नई वैकेंसीज के साथ। तब तक आप अपनों का ख्याल रखें, अपना ख्याल रखें। Thank you so much.